जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे gargi puraskar yojana के बारे में। जी हां दोस्तों, इस योजना में लड़कियों को पाँच हज़ार रुपये तक की आर्थिक राशि सरकार की तरफ से दी जाती है। साथ ही दोस्तों बात करेंगे दस्तावेज और आवेदन प्रक्रिया की, यानी कि कौन-कौन से दस्तावेज यहाँ पर मांगे गए हैं, आपकी पात्रता क्या होनी चाहिए। दोस्तों योग्यता की बात करें तो दसवीं और बारहवीं पास कैंडिडेट इस योजना के तहत अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से देने वाला हूं। तो दोस्तों अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर दें। दोस्तों चैनल सब्सक्राइब करने से क्या होगा, जब भी हम कोई नया वीडियो अपलोड करेंगे किसी योजना के बारे में तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचेगा और आप इसी तरह दोस्तों घर बैठे सरकारी योजनाओं का लाभ उठा सकेंगे। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों सरकार द्वारा छात्राओं के लिए gargi puraskar yojana को प्रारंभ किया गया है। gargi puraskar yojana मेधावी छात्राओं के लिए शुरू की गई है ताकि उन्हें उस शिक्षा में कोई दिक्कत ना आए, यानी कि उन्हें कोई परेशानी का सामना न करना पड़े। gargi puraskar yojana में दसवीं पास छात्राओं को पिचहत्तर प्रतिशत अंक या उससे अधिक अगर वो लाती हैं तो उन्हें इस योजना के तहत तीन हज़ार रुपये मिलेंगे। ये राशि दोस्तों उनके बैंक खाते में गवर्नमेंट की तरफ से ट्रांसफ़र कर दी जाती है। जिन छात्राओं ने बारहवीं कक्षा में पिचहत्तर प्रतिशत या उससे अधिक अंक प्राप्त किए हैं, ऐसी छात्राओं को पाँच हज़ार रुपये की प्रोत्साहन राशि प्रदान की जाती है। योजना का लाभ लेने के लिए छात्राओं को सभी महत्वपूर्ण दस्तावेज और पात्रता को पूरा करना होता है। बात करेंगे दोस्तों दस्तावेज की, यानी कि आपको डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर कौन-कौन से लगेंगे। gargi puraskar yojana आवश्यक दस्तावेज में आप यहाँ पर देख सकते हैं, राजस्थान का मूल निवासी आपको यहाँ पर होना बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये योजना जो है ये राजस्थान के लिए है। कक्षा बारहवीं और दसवीं में पिचहत्तर प्रतिशत या इससे अधिक अंक हासिल किए हों। छात्र के पास विद्यालय द्वारा दिया गया सर्टिफिकेट होना चाहिए, यानी कि आपकी अंक तालिका आपके पास होना चाहिए। आधार कार्ड, निवास प्रमाण पत्र, बैंक खाता पासबुक, मोबाइल नंबर, ये सभी डॉक्यूमेंट्स आपको यहाँ पर चाहिएंगे। साथ ही दोस्तों बात कर लेते हैं पात्रता की। तो पात्रता में दोस्तों पिचहत्तर प्रतिशत जिसके अंक ज़्यादा आए हैं दसवीं कक्षा में वो इसमें अप्लाई कर देगा। वहीं दोस्तों बारहवीं कक्षा में पिचहत्तर प्रतिशत से अंक अधिक हैं तो वो भी इसमें अप्लाई करेगा। आवश्यक डॉक्यूमेंट्स मैंने आपको बता दिए हैं। दोस्तों gargi puraskar yojana के लिए आप आवेदन कहाँ से कर सकते हैं, तो बात करेंगे आवेदन प्रक्रिया की। दोस्तों आप इसकी official website पे जाके भी आवेदन कर सकते हैं, या फिर आप किसी भी ई मित्र सेंटर पे जाएं और वहां पर अपने जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं वो कंप्लीट करके आप ई मित्र सेंटर से भी इसका फॉर्म आसानी से फिलअप करवा सकते हैं। दोस्तों I hope video आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा वीडियो कर दीजिए लाइक, और चैनल पे पहली बार हैं तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके और आप इसी तरह सरकारी योजनाओं का लाभ उठा सकें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।